नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2Danimation और 2Danimation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कोई भी फेस का इम्प्रेशन कैसे क्रिएट किया जाता है। जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं, जैसे ये कैरेक्टर जो है हंस रही है या गुस्सा हो रही है या रोने के सीन है, इस टाइप के जो सीन को क्रिएट किया जाता है आज के इस वीडियो में आपको डिटेल से बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए मैंने पहले से ही क्रिएट कर रखा हूँ। जैसे कि आप अगर Lips का इम्प्रेशन देखेंगे तो आपको इस टाइप के जो Lips होते हैं, जैसे देखिए गुस्से वाला सीन है, यहाँ पे देखिए कुछ मतलब सैड सीन है, यहाँ पे देखिए अलग सा सीन है, इस टाइप के जो सीन होते हैं इसको पहले हम Illustrator में क्रिएट कर लिया हूँ, उसके बाद जाके हम वहाँ पे जो है लेयर को अरेंज किए हैं। तो इस टाइप के जो आप बनाते हैं तो आपको गूगल में अगर सर्च करें कि स्माइलिंग फेस या गुस्से का या सैड सीन, वहाँ पे देखिए वो आपको दो टाइप के वहाँ पे कैरेक्टर सेम ही रहेगा, लेकिन दो चीज़ को एडिट करना होगा। जैसे उसके आई होते हैं या उसके जो Lips होते हैं उसको चेंज करके आपकी फेस का इम्प्रेशन को क्रिएट कर सकते हैं। तो वही मैं आपको चार पांच यहाँ पे क्रिएट करा हूँ और इसको मैं दिखाऊंगा कि Illustrator Animate CC में कैसे इसको सेटिंग करते हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूं। तो इस कैरेक्टर में देखिए क्या हुआ है, यहाँ पे जैसे इसको दो तरह के सीन को क्रिएट कर सकते हैं। एक तो देखिए यहाँ पे हंसता है, जब कोई कैरेक्टर हंसता है तो उसका आंख बंद हो जाता है और ज़्यादा हंसेगा तो आपके आंख से भी आंसू गिरने लगता है और इसका जो Lips होता है वो स्माइलिंग लगा हुआ। अगर इसी सीन्स को मैं अभी आपको दिखाता हूँ, मान लीजिए ये सीन है, अब यहाँ से Lips की मैं आपको चेंज कर देता हूँ। देखिए देखिए इस टाइप से Lips की चेंज कर दिया तो ये लग रहा है जो जैसे कि गुस्से में हो। इसको हम आई को भी चेंज कर सकते हैं। तो अभी हम क्या करते हैं, एक न्यू सीन कैरेक्टर लेते हैं। मैंने दोस्तों पीछे के वीडियो में आपको दिखाया हूं कि हम कोई भी Illustrator की फाइल को Animate CC में कैसे लेके जाते हैं। तो हमारे पास ये एक कैरेक्टर है, हम इस पे जो है इसके आई के इम्प्रेशन को देखेंगे और मैंने Lips के जो ऑलरेडी कैसे हम क्रिएट करते हैं आपको दिखा चुका हूं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं यहाँ पे, और हमारे पास ये एक जो है Lips का और आई का या आईब्रो का कॉम्बिनेशन है और इसको मैं सेव करता हूँ। यहाँ पे हमारे पास ऑलरेडी सेव है Lips इम्प्रेशन करके। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से हमारे पास फोल्डर में जाते हैं तो हमारे पास देखिए एक Lips का इम्प्रेशन यहाँ पे है। हम इसको इंपोर्ट करते हैं Animate CC में, डायरेक्ट ड्रैग एंड ड्रॉप किए यहाँ से और इसको इंपोर्ट करते हैं।
ये हमारे पास जो है ये आ गया है। अब हमें इसमें क्या करना है कि हमें Lips ऑलरेडी हमारा बना हुआ है पहले से, तो हम यहाँ से Lips को डिलीट कर देते हैं। इस Lips की हमें ज़रूरत नहीं है, Lips ऑलरेडी हमारे पास है। और इसको हमको जो है क्रिएट करना है। हमारे पास जो है सेवन तरीके का जो है आई और आईब्रो है। हम इसको क्या करेंगे, सभी को सेट करेंगे। सेट कैसे करते हैं, यहाँ से हम क्या करेंगे, सभी को कन्वर्ट टू सिंबल करेंगे। एफ एट प्रेस करते हैं, एफ एट प्रेस कर दिए इसको, ये सिंबल में कन्वर्ट हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से हम बड़ा कर लेते हैं, जितना बड़ा हमको चाहिए। ये देखिए अभी हम थोड़ा सा अपने जो है इसके अकॉर्डिंग हम सेट करते हैं। देखिए अगर आप यहाँ पे देखिए फेस के अकॉर्डिंग, फेस के अकॉर्डिंग हमारा जो है सही है, थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा लग रहा है, थोड़ा सा हम छोटा कर लेंगे। अब देखिए इस फेस के अकॉर्डिंग हमारा जो है ये आई सही हो गया। अब हम इस आई के अंदर जाते हैं। इस आई के अंदर जाने के बाद हम क्या करेंगे, इसको मैं वन टू वन करके एफ एट प्रेस करता हूँ। इसको एफ एट प्रेस किए, इसको भी एफ एट, सभी को फिर से अलग-अलग जो है सिंबल में कन्वर्ट कर लेते हैं इसको। और इसको हम क्या करेंगे, वन टू वन करके हम यहाँ पे रखेंगे। अब ये जो है देखिए इसको पॉइंटर को हम रखेंगे यहाँ पे। यहाँ पे देखिए एक प्लस का पॉइंटर बन रहा है, इस पॉइंटर को हम रखेंगे यहाँ पे बीच में, और इसी के अकॉर्डिंग हम सभी आई को सेट करेंगे। तो अभी हमको क्या करना है, इसको मैं यहाँ पे रख देता हूँ इतना, ठीक है, ये हो गया। इसको यहाँ से कट करते हैं, कट किए, यहाँ से एक फ्रेम बनाते हैं, एफ सिक्स प्रेस करते हैं और यहाँ पे रख देते हैं, पेस्ट कर देते हैं। हमारे पास आ गया ये। इसको यहाँ से मैं हटाता हूँ, इस बार मैं इसको रखता हूँ यहाँ पे। इस बार फिर से इसको कट करता हूँ यहाँ से, एक न्यू फ्रेम क्रिएट करता हूँ, इसको यहाँ से डिलीट करता हूँ। तो इस टाइप से जो है सभी को हम अरेंज कर लेंगे, जैसे कि हमने Lips में आपको ऑलरेडी दिखा चुका हूँ। यहाँ से अभी हमने देखिए सबको अलग-अलग फ्रेम पे रख दिया हूँ। अब क्या करते हैं, इसके बाहर जाते हैं और यहाँ से हम इसको प्रॉपर ढंग से सेट कर लेते हैं। ये थोड़ा सा छोटा हम कर लेते हैं। अब देखिए इतना बड़ा हमारा जो है आई हो गया है। अब क्या हुआ है, यहाँ पे हम इसमें फ्रेम क्रिएट करते हैं। मान लीजिए हम, अ, 30 फ्रेम तक क्रिएट करता हूँ फ्रेम। अगर अभी मैं आपको दिखाऊं, देखिए इसका जो आई है ऑलरेडी एनिमेट हो रहा है, लेकिन हमको क्या करना है, जहाँ पे हमको जिस आई की ज़रूरत है हम उसी को लेंगे। मान लीजिए हमको फर्स्ट फ्रेम पे हमको सिंपल आई चाहिए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको देखेंगे कौन सा सिंपल लग रहा है, ये, ये हमको चाहिए फर्स्ट फ्रेम पे, ठीक है। और इसको हम देखिए यहाँ पे जो लूपिंग चल रहा है, हम लूपिंग को ऑफ कर देंगे। ये देखिए ये लूप है और इसको हम ऑफ कर देते हैं। अभी अगर करें तो सेम फिक्स हो गया। और इसका Lips जो है यहाँ पे हमको ये नहीं चाहिए, हमको Lips चाहिए सिंपल, ये Lips चाहिए सिंपल, ठीक है। ये भी देखिए एनिमेट नहीं होगा। अब हमें क्या करना है, कुछ फ्रेम के जाने के बाद जो है हमको क्या करना है, Lips को और आई को चेंज करना। मान लीजिए इसको गुस्सा का सीन को क्रिएट करना है, तो हमें देखना पड़ेगा। मान लीजिए ये 10 फ्रेम पे ये कैरेक्टर लगे जैसे गुस्से में है, तो हम यहाँ पे एक सीन को एफ सिक्स प्रेस करेंगे, पॉइंटर लगाएंगे और पॉइंटर लगाने के बाद हम क्या करेंगे, इसमें चेंज करेंगे। चेंज में करेंगे तो क्या, पहले हम Lips को चेंज करते हैं कैसा बनाना है। मान लीजिए इसको हम स्माइल बनाना है, ये हमको स्माइल बनाना है, ठीक है। अब इसी हिसाब से इसके आई को हम चेंज करेंगे। देखिए जैसे ये जो है, जब कैरेक्टर कोई हंसता है तो उसका आंख जो है वो बंद हो जाता है, तो ये बंद हो गया आंख। अब ये जो है देखिए यहाँ पे आया, यहाँ पे हंसना शुरू किया, ये मान लो 20 फ्रेम तक ये हंसता है, 25 फ्रेम तक मान लेते हैं हंसता है, ये 25 फ्रेम तक ये हंसेगा, यहाँ पे आया हंस रहा है। और फिर हमको क्या करना है कि मान लीजिए कुछ फ्रेम तक यहाँ पे आया, ये हंसना यहाँ पे बंद कर दिया, तो हमको ये क्या करना है, यहाँ पे आके ये लग रहा है गुस्से में है, इसको मैंने ये सीन लगा दिए। अब इसके अकॉर्डिंग इसके आई को देखेंगे जो कि लगे गुस्से में है।
इस टाइप से, जैसे लग रहा है ये गुस्से में है। अब कुछ दूर गुस्सा होने के बाद मान लीजिए हमको यह है, ये 35 फ्रेम तक ये गुस्से में है, यहाँ तक गुस्से में है। गुस्सा में होने के बाद कुछ सैड सा जो होता है कैरेक्टर वो आ जाए, तो इसको हम देखेंगे सैड वाला जो है Lips, ये जैसे सैड वाला Lips है, और इसको हम देखेंगे कुछ अलग सीन, ये देखिए इस टाइप से, जैसे मतलब होता है ना कि सैड सीन है, इस टाइप से बैठा है, कुछ इसको परेशानी है, तो इस टाइप से जो है इसके जो फेस का कैरेक्टर होता है ना, वो Lips और आई, ये दोनों मिलके इसके फेस के इम्प्रेशन को पूरा चेंज कर देता है। और कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ Lips और आई को चेंज करिए और फेस का इम्प्रेशन ऑटोमेटिक बन जाता है। उसके बाद दोस्तों मैंने एक और सीन इसमें क्रिएट किया कि अगर कोई कैरेक्टर हंस रहा है, मान लीजिए ये हंस रहा है, हंस रही है कैरेक्टर, तो इसमें हम जैसे हंसता है ना या रोता है तो उसका आंसू जो गिरता है उसको हम कैसे क्रिएट करते हैं। तो इसके लिए एक जो है वाटर ड्रॉप होता है उसको हम क्रिएट करेंगे, एक न्यू लेयर को क्रिएट करते हैं। और हमारे पास यहाँ पे देखिए मैंने जो है वाटर के लिए एक रख रखा था, और यहाँ पे हमने क्या किए, यहाँ पे देखिए आई टीयर लिखा हुआ है, इसको हम इंपोर्ट करेंगे। यहाँ से हमने इंपोर्ट किए, इंपोर्ट, और यहाँ पे देखिए ये जो है वाटर ड्रॉप है, यहाँ पे कोई बहुत मैंने कुछ नहीं किया है, सिर्फ वाटर ड्रॉप यहाँ पे है। और इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे F six, F eight press करते हैं, सिंबल में कन्वर्ट करते हैं और इसके अंदर जाते हैं। आप चाहें तो इसको ये आउटलाइन रहने दे सकते हैं या हटाना चाहते हैं तो हटा सकते हैं। अभी मैं रखता हूँ उसको। यहाँ पे सभी को अलग-अलग सिंबल में कन्वर्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने रख दिए और इसी टाइप से इधर तो रख हम जो है यहाँ पे रखेंगे इस टाइप से, ठीक है। और सेम तरीके से यहाँ पे रखेंगे यहाँ पे, और सभी को सेलेक्ट करते हैं, डिस्ट्रीब्यूट लेयर कर देते हैं, सभी अलग-अलग लेयर पे आ गया है। अब हम क्या करते हैं, ये जो है यहाँ पे देखिए कितने फ्रेम तक था, 10 से लेके 25 तक, मतलब 15 फ्रेम था। तो 15 फ्रेम के लिए हम इसको एनिमेट करेंगे, एफ सिक्स प्रेस करते हैं और इसको हम सिंबल क्लासिक ट्विन लगाते हैं। और यहाँ पे जब ये कैरेक्टर आएगा तो हम क्या करेंगे, ये कैरेक्टर यहाँ पे आ जाए, ये कैरेक्टर यहाँ आ जाए, ये कैरेक्टर यहाँ पे आ जाए, उसी टाइप से ये कैरेक्टर यहाँ आ जाए, ये यहाँ पे, ये यहाँ पे। अभी देखिए सब एक साथ जा रहा है, लेकिन हमको डिफरेंट करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, पहला ये कैरेक्टर जो है इसको हम बाहर रखते हैं, उसी टाइप से इस कैरेक्टर को हम यहाँ रखते हैं। अब जो है ये कैरेक्टर हो गया। उसके बाद सेकंड वाला कैरेक्टर हमारा ये रहे, तो इसको मैं यहाँ रखता हूँ और इसको मैं थोड़ा सा बाहर कर देता हूँ। इसी टाइप से ये जो कैरेक्टर है इसको भी मैं थोड़ा सा बाहर कर देता हूँ, ठीक है। अब क्या होगा, फिर हमारा थर्ड कैरेक्टर ये है, इसको थोड़ा सा मैं यहाँ रखता हूँ, इसको यहाँ रखता हूँ, ठीक है। पहले ये कैरेक्टर जाएगा फिर ये, तो हम इसमें क्या करते हैं, थोड़ा सा डिस्टेंस दे देते हैं और, और इसको मैं थोड़ा सा छोटा करता हूँ, इसको भी मैं छोटा करता हूँ, एक और इसी टाइप से इसको मैं छोटा करता हूँ। ये देखिए, ये हमारा जो है यहाँ से निकलना शुरू होगा। इसको मैं थोड़ा कम कर देता हूँ, इसको भी कम कर देता हूँ, बढ़ाता हूँ थोड़ा सा इसको इस टाइप से। देखिए इस टाइप से निकलना शुरू हुआ। अब क्या हुआ, यहाँ से देखिए आंसू ये निकलना शुरू हुआ। अब जब क्या हुआ, यहाँ पे जब कोई कैरेक्टर आता है तो इसको मैं क्या करता हूँ, यहाँ से मैं अल्फा कर देता हूँ जो कि यहाँ पे ख़त्म हो जाए। इसको भी मैं यहाँ से अल्फा कर देता हूँ और इसको भी मैं यहाँ से अल्फा कर देता हूँ। तो ये क्या होगा, जैसे यहाँ से आंसू निकल रहा है और यहाँ पे जाके सूख जा रहा है। देखिए अगर मैं बाहर जाता हूँ अभी देखिए ऐसे, और ये जो है मैं इसमें अंदर लेता हूँ यहाँ पे, और इसको मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ, और ये जो है हमें यहाँ से शुरू हो, क्योंकि यहाँ से तो ये नॉर्मल है, यहाँ से ये रोना शुरू किया और ये यहाँ तक ही है, ठीक है, ये यहाँ तक ही है, यहाँ के बाद ख़त्म हो रहा है, ठीक है। अभी देखिए मैं आपको चला के दिखाता हूँ। अभी देखिए कंट्रोल इंटर प्रेस करता हूँ, देखिए अभी ठीक है। फिर देखिए आप फेस को देखिए तो थोड़ा देर के लिए रोता है, फिर फेस चेंज होता है।
तो दोस्तों इस टाइप से कोई भी जो कैरेक्टर होते हैं उसको आप फेस का इम्प्रेशन को क्रिएट कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए thank you.